हे गाईज मैं हूँ आपके साथ सचिन विवार्ड और हम पढ़ने वाले हैं एंसे डिक्ष्ट्री यानि की प्राचिन भारत की इतियास के बारे में आज हम इस लेक्चर में समराट असुक के बारे में चर्चा करने वाले हैं समराट असुक के बारे में पढ़ने वाले हैं, समराट असुक के बारे में उनके अवलेगों के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं इससे पहले हमने बिंदु सार के बारे में चर्चा की थी, बिंदु सार के बारे में अद्दिन किया था तो उमीद है यह जो lecture है आपको पसंद आएगा, समझ में आएगा, समझ में आएगी जो बाते में आप लोगों के साथ share करूँगा तो चलिए lecture start करते हैं और पढ़ते हैं समराट असुख समराट असुख के बारे में जाने वाले हैं तो आपको मालुम होना चाहिए कि समराठ अचोप का सासनकाल कब से कब तक है तो 213 से लेकर थेत्र कुन सा इसा पूर्ग बाला ठीक है 233 से लेकर और 232 या 36 या 34 क्या अंसर राइट है 36 ठीक है 233 से लेकर और 236 इसा पूर्ग जब भी कभी भूल जाओ 32, 34, 36 तो याद कलें न 3, 6 ठीक है क्या 3, 6 तो चलिए ये इसके सासनकाल की बेवस्ता है इसापूर्व है 233 से लेके और 236 इसापूर्व आप लोग कुछ बालू मोना चाहिए क्या कहा गया इनको प्रिये दर्सी की उपादी दी गई किसकी उपादी गई इनको प्रिये दर्सी की उपादी गई और असोक का राजव से कब हुआ था असोक का राजव से को होता है 269 इसापूर्व में असोक का राजव से कब होता है तो असोक का राजव से को होता है 269 इसापूर्व में ठीक है उपादी क्या दी गई प्रिये दर्शी के उपाई दी जाती है सासनफ दी क्या है 273 से लेकर 236 इसा पूर्व है और राज्जब से कब हुआ तो 269 इसा पूर्व में जाके समराठ असोक का राज्जब से किया जाता है बात समझ में एक नियाई बताओ दोसो 299 इसा पूर्व में समराठ असोक का क्या किया जाता है राज्जब से किया जाता है अब इसका राज्जब से कर दिया जाता है तो इसके कैई नाम मिलते हैं क्या मिलते हैं कैई नाम मिलते हैं जिनको हम एक एक करके जानने वाले हैं जैसे बिश्नु पुराण में किसमें बिश्नु पुराण में इनका क्या नाम मिलता है तो बिश्नु पुराण में इनका नाम मिलता है असोक वर्दन क्या नाम मिलता है असोक बर्दन ठीक है असोक बर्दन नाम कहा मिलता है तो असोक बर्दन नाम विश्नु प्राणन मिलता है इसके अलाबा ब्राबू लेख में क्या मिलता है ब्राबू लेख में क्या मिलता है ब्राबू लेख में इनका जो नाम मिलता है वो क्या मिलता है वो मिलता है मगदादी राज क्या मिलता है मगदादी राज क्या ना मिलता है तो मगदादी राज मिलता है वो का मिलता है ब्राबू लेख में मिलता है इसके अलावा प्रिय दस्ती राजा मिलता है बहावर अब लेख में क्या मिलता है प्रिये दस्षी तो ये नाम मिलते हैं इसके प्रिये दस्षी इसके अलावे इनको बुद्ध साथ के भी बोला गया है मास की अवलेक में चलिए इसको मिटा देते हैं और आगे देखते हैं क्या होता है मिटा था क्या यहीं लिख देंगे ना तो प्राणों के अनुसार असक के द्वारा कितने बर सासन किया जाता है तो 37 बरस 37 बरस तक प्राणों के अनुसार इसने सासन किया था कितने बर सासन किया था तो प्राणों के अनुसार इसके द्वारा 37 बरस तक सासन किया जाता है देखिए इसके द्वारा जो ग्रंत लिखे गए किसमें लिखे गए पाली बासा में लिखे गए क्यों लिखे गए पाली बासा में त्यूंकि जो पाली बासा थी वो आम जनकी बासा थी इसके द्वारा पाली भासा में लेख ठीक है शिला लेख तो लेख उत्क्रीन करवाए गए करवाए गए चोकी ये आम जन की वासा थी क्या थी ये आम जन की वासा थी बास समझ में आई कि नहीं बताओ आप लोगों को ठीक है मिटा दें इसको तो अगर किसी को स्किन सॉट लेना है तो बुजल्ली से स्किन सॉट ले सकता है फिर हम इसको मिटा देंगे देखिए तो असोक के अवलेक को सबसे पहले किस ने खुजा था ती पैंथेलर ती पैंथेलर के द्वारा असोक के अवलेक को सबसे पहले खुजा गया तो सबसे पहले असोक के अवलेक को किसके द्वारा खुजा गया था तो सबसे पहले टी पैंथेलर के द्वारा असोक के अवलेक को खुजा गया था कब खुजा गया था तो सब्त्रे सो पचास में ठीक है वन सेवन फाइव जीरो ये बात आपको याद रखनी है अब चलो मान लीजिया कि सब इनोंने इसकी खुज कर ली इनोंने इसकी खुज कर ली तो फिर पढ़ा किसने था पढ़ा किसने था तो सबसे पहले अठारे सो सेटीश में जैम्स प्रिसेंप ने ठीक है किसके द्वारा पढ़ा गया जैम्स प्रिसेंप के द्वारा इसको पढ़ा गया था कब पढ़ा गया अब आप लोग सोचों के साब इनोंने कैसे पढ़ दिया था तो ये कोलकाता में उस समय टकसाल अधकारी थे क्या थे टकसाल अधकारी के पद पर अब देखिए इसके बाद 1840 में एक और नौरिस ने पिर्थम बार सेवाजगड़ी लेक को पड़ा था ठीक है 1840 में कब की बात कर रहा हूं मैं 1840 की बात कर रहा हूं नेरिस ने सेवाजगड़ी अभी लेक को पड़ा 1840 में किस के दौरा पड़ा गया तो नेरिस के दौरा पड़ा गया कौन सा पड़ा गया सेवाजगड़ी को पड़ा ठीक है वाजगड़ी आप लोगों के चलिए अब देखिए हम बात करते हैं इसके कुछ सिलालेखों के बारे में ठीक है इसके कुछ सिलालेखों के बारे में हम बात करते हैं सिलालेख कितने परकार के होते हैं आप सभी को मालूम होगा दो परकार के होते हैं एक दीर के सिलालेखों होता है और एक कैसा होता है एक लगू सिलालेखों होता है एक कैसा सलालेक होता है एक दीर की सलालेक होता है और एक लगू सलालेक होता है अब इन दोनों को एक एक करके हमको पढ़ना पढ़ेगा कि दीर की सलालेक कौन से होते हैं और लगू सलालेक कौन से होते हैं देखिए आप लोगों ने पढ़ रखा है इस्तम्लेक शिलालेक और अंतर नहीं मालूम एक होता है इस्तम्लेक और एक होता है शिलालेक ठीक है अब इस्तम्लेक कुन सा होता है और इस्तम्लेक कुन सा होता है देखिए ध्यान से समझना इस्तम्लेक वो लेक होता है जो लिखा तो फत्तर पे जाता है लेकिन बड़े छोटी चीजों के उपर ये उल लिखित होता है जैसे कोई पिलर हो गया इस्तम का पता चल रहा है न ऐसे कोई पिलर हो गया इस्तम हो गया ठीक है इसको उपर इसको क्या कर दिया अंकित कर दिया किसी मिनार के खंबे हो गए तो इनके उपर क्या कर दिया इसको अंकित कर दिया उपर सिलाले क्या होता है तो सिलाले को होता है सिला का मत्व होता है चक्टान ठीक है चक्टान उपर इसको अंकित कर दिया जाता है और फिर अबले क्या होता है सब समझ लो आज अबलेग क्या होता है तो अबलेग वो होता है जो छोटी चीजों पर लिखा जासे है आपके दीवार है ना दीवार गर की दीवार है उसके उपर लिख दिया आपने किसी मंदर की दीवार की उपर कोई विपरन लिख दिया यह मंदर तब बनाई गई थी उसके समय बनाई गई थी तो ऐसे जो छोटे होते वो अबलेक की से नहीं में आते हैं सिलालेक बड़ी चट्टानों पर रिखे जाते हैं पर इस तमलेक उमीद है यह समझ में आ गया होगा ठीक है चलिए मिटाते हैं और इनके बारे में चर्चा करते हैं आप देखिए दीर की सलालेक और लगू सलालेक अब हम बात करने बाले हैं दीर की सलालेक के बारे में किसके बारे में दीर की सलालेक के बारे में कि दीर की सलालेक कितने हैं चौधा कितने हैं चौधा हैं कितने इस्तानों से प्राप्त हुए तो चौधा सलालेक चौदै सिलालिक आठ इस्तानों से प्राप्त हुए हैं अब सुभाविक है आप लोगों के मन में क्या रहा होगा कोश्च रहा होगा किसाब कौन कौन से हैं कैसे कैसे हैं किस किस ने खोदा कब कब खोजा ठीक है तो चलिए उनको हम लिखाते हैं आपको देखिए अब आप लोगों को बोड़ पर दिख रहा होगा मैंने इस पर क्या बना दिये हैं इस पर पूरे के पूरे अबलेखों का क्या किया है उनलेख किया है ठीक है मैंने बताय था 14 अबलेख 8 हिस्तानों से क्या हुए है प्राप्त हुए है अब हम उनकी गड़ना करें 1,2,3,4,5,6,7,8 अब हम इनका एक एक करके बात करेंगे कि कौन सा अबलेख किसके द्वारा खो जा गया देखिए गिरनार गिरनार की बात करें गिरनार ब्राप्त सलालेक की हम बात करें तो यह है कहां पे देखिए यहां पे देखना इस्तिती है ऐसा आप लोगों को अपनी कौपी में एक चार्ट बना लेना है इसके अलावे इसके खोज करता कोन है और किस बर्स खोजा गया इसे पे चार लाइने हैं एक तो बरस लाले कि ये हैं इस्तिती यहां यहां पे है खोज करता किस-किस ने खोज की और बर्स कब-कब इसकी खोज की गई तो इसकी इस्तिती में पहला देखिए पहला पढ़ता है गिरनार कौन सा पढ़ता है तो पहला पढ़ता है गिरनार गिरनार कहाँ पे है तो गुजराद के जूनागर में पढ़ता है किसके गुजराद के जूनागर में इस्तित है खोज करता कौन थे तो खोज करता थे इसके करनल टॉड़ कौन थे इसके खोज करता थे कर्बनल टोड और कब खोजा गया इसको तो इसको 1822 में खोजा गया था, अब देखें दूसरे की बात करें हूं सहवाजगडी, कुन सी गड़ी, सहवाजगडी कहां परिष्थित है तो पेसावर में, कहां पेस्तित है, पेसावर में स्तित है, और पेसावर जगे कहां परती है, तो पेसावर जगे परती है पाकिस्तान में, ठीक है, खोज करता देखिए खोज किस ने की थी तो खोज की थी General Court ने किसके दौरा खोज की गई खोज की जाती है General Court की दौरा कब की जाती है तो 1836 में इसकी खोज की गई थी बास समझ मैं यह आप लोगों को तो सेवाजगडी पेसावर में General Court के दौरा खोज की और 1836 में की अब एक जगे पढ़ते हूँ सिला लेके जिसका नाम क्या है दौली कहाँ पे है पुरी पुरी का नाम सुना है न उडिसा में जो है पुरी में है और इसकी खोज किसके दौरा की गई तो इसकी खोज की तो की तो के सिलालेक जोगर कहाँ पे इस्तित है तो ये इस्तित है गंजाल जिला पढ़ता है कौन सा जिला पढ़ता है गंजाल जिला पढ़ता है कहाँ पढ़ता है उडिसा में पढ़ता है खोज करता कौन थे तो बाल्टर इलियट खोज करता कौन थे खोज करता थे बाल्टर इलियेट कब खोज की गई अठारे सो पचास में इसकी खोज की जाती है ठीक है अब सिलालेक में बात करें तो कालसी कौन सा सिलालेक कालसी सिलालेक इस्तिदी कब थी कहां है देहरादूर में है देहरादूर कांपड़ता है उत्रखन में पड़ता है खोजगर्दा कोन है? फारेस्ट है और कब इसकी खोज की जाती है तो इसकी जो खोज की गई थी वो 1860 में की गई थी बास समझ मैं आई आपको आब बताएं ये मंसेरा मंसेरा कहां पड़ता है? हाजरा जिला इस्तिती पाकिस्तान खोजगर्दा कोन थे? कनिंगम और कैप्टन ले कौन? कनिंगम और कैप्टन ले बर्स 1899 में आगे बात करिए ब्रस्रा लेग में देखिए एर रगुडी एर रगुडी की इस्तिती कहा है? कुर्णूल में है? कहा है? कुर्णूल में है कुर्णूल आंद्रप्रदेश खोज करता कौन थे अडू गोस खोज करता का नाम क्या था तो खोज करता थे इसके अडू गोस और बर्स कब खोज की जाती है तो खोज की गेची 1829 में अब देखिए नीचे राष्ट में 100 पारा लाष्ट और अंदिम 100 पार थाड़े महाराष्ट में पड़ता है दोनों खोज करता और बस जो है वो क्या है अज्यात है तो इस प्रिकार आप लोगों के ब्रस लालेक का पूरा डाइग्राम क्या हो गया किलियर हो गया ठीक है बास समझ में है यह आप लोगों को तो ब्रस लालेक बापिस एक वरिवा प्रशावर में है खोजकर्ता जन्रल कोट हैं बर्स 1836 में सिलालेक दौली स्तिती पुरी-पुरी पड़ता है उडिसा में सिलालेक है जोगर्ड इस्तिती एसकी गंजाल जिला उडिसा खोजकर्ता है इसके बाल्टर लियट और बर्स 1850 में अगले सलाले की बात करें तो कालसी सलाले का नाम है जगै का नाम है देरादून, उत्राकन, खोज करता हैं Calling फारेस्ट और बरस 1860 सलाले की बात करें तो मन्सहरा जगे है हाजराजला पाकिस्तान कनिंगम और कैपटन लेने इसकी खोज की थी कब की थी अठारे सो निन्यानमे में एर्र गुडी सिलाले के कुर्नूल आंद्रिपिर्देस में पढ़ता है अणु गोश के द्वारा खोश की गई अठारे सो उन्तिस में और अंतिम और लाष्ट है सोपारा थाणे महराष्ट और खोश कारतार बर्स क्या है अग्यात है इसलिए उनकी जनकारी उपलब्त नहीं है बताओ समझ में आया कि नहीं आया है आप लोगों की ठीक है मिटा हैं फिर इसको चलिए इसको क्या कर देते हैं रफ कर देते हैं देखिए आगे अब हमने इनको अध्यन कर लिया अब इसमें क्या है हम पिरतेक लेग के बारे में बिस्रत जनकारी से अध्यन करेंगे कि पिरतेक लेग के बारे में क्या-क्या जनकारियां दी हुई है जैसे पिर्थम में क्या था देड़ जाननी दिधी जानली सब कुछ जान लिया लेकिन थोड़ी प्याक्थ है जान लें पहले में पिर्थम लेख पिर्थम लेक में क्या दिया हुआ है पिर्थम लेक में ये बात दी हुई है कि पसुओं की हत्या पर क्या लग जाए पिर्थी बंद लगा दिया जाए तो पिर्थम लेक में क्या उत्तिन किया गया है पसुओं की हत्या पर पिर्थी बंद लगा दिया जाए क्या लगा दिया जाए पिर्थी बंद लगा दिया जाए किस पर पिर्थी बंद लगा दिया जाए तो पसूं की हत्या पर पिर्थी बंद लगा दिया जाए पसूं की हत्या से संबंदित कहां से जनकरी मिलती है तो पिर्थम लेक से जानकरी मिलती है, इसने एक बात कहिए है, आप देखें जैसे इसने ये आदिश निकाला तो बहुत सारे समास ते उनका बहुत अच्छा काम है, पस्वों के अत्या पर रोक लग ज़न चाहिए, लेकिन कुछ ने बिरूद भी किया था, ठीक है, बात समझ तीन पस्वों से जादा पस्वों की हत्या नहीं की जाए, कि जाए इंफिशो यह पंसूव से ज़्यादा इसों की नहीं की जाये डाइभात आपको तीन पशुय से ज़्यादा पसुव की हत्या नहीं D जाने जाएए और ये भी कहा था कि बविश्य में इन पर भी पिर्ती बंद लगा दिया जाएगा बविश्य में ये कहा गया कि इन पर भी पिर्ती बंद लगा दिया जाएगा ठीक है तो बविश्य में ये कहा गया कि इन पर भी पिर्ती बंद लगा दिये जाएगा ठीक है तो समझ में आ गई चलो ये पिर्तम लेक से संबंदित हो गया ये क्या हो गया पिर्तम लेक से संबंदित हो गया आप देखिए दूसरा क्या कहता है दूसरा क्या कहता है ठीक है दूसरा ये कहता है सीमा सुरक्षा से संबंदित का मतलब हो क्या है इसने ये कहा है कि मैंने अपने पड़ोसी राज्योंस की जो सीमा है उन पर क्या किया है चिकस्या और पशुचक्या का प्रबंद किया है तो दूसरे लेख के अनुसार इसने कहा कि मैंने अपनी सीमाओं पर मैंने अपनी सीमाओं पर चिकत्सा आध का प्रबंद किया है तो इसने का कि मैंने अपनी सीमाओं पर चिकत्सा आध का क्या किया है प्रबंद किया है बता यह बात समझ में आई की नहीं आई यह जानकारी कहां से मिलती है तो यह जानकारी दूसरे अविलेक से प्राप्त होती है किसे प्राप्त होती है दूसरे अब लेक से प्राप्त होती है ठीक है चलिए तीसरे लेक में क्या लिखा हुआ है तीसरे लेक में लिखा हुआ है इसने ये बात बोली थी कि जो रजुक हैं यानि कि वो क्या करें प्रादेशिक छेत्रों में जाएं और जनता की समस्यां सुनें उनको क्या परिशानी है तीसरे लेख में असोग ने कहा कि रजुक प्रादेशिक छेत्रों में जाएं प्रादेशिक छेत्रों में जाएं और आम जन की आम जन की सिकायतें सुनें क्या बात बोली ये बात बोली कि असोग ने कहा था कि रजुग जो है वो प्रादेशिक छित्रों में जाएं और आम जन की क्या सुनें समस्चा है सुनें तो ये दूसरे और तीसरे लेक के बारे में मैतिपूर जनकारी है ठीक है जली से इसका स्किन सोट लीजिए फिर मिटाते हैं तो इसको रफ करते हैं और फिर आगे देखते हैं तीसरे के बाद चौथे लेक का हम लेक करेंगे चौथे लेक का क्या करेंगे? उलेक करेंगे चौथा लेक क्या कहता है? तो चौथे लेक में धम्ब नीती का उलेक किया गया है कौँसी नीती? धम्ब नीती धंब नीती का उलेख किया गया है अब धंब नीती का मतलब क्या होता है धंब नीती का मतलब होता है कि प्रतेग व्यक्ति जो है वो सिष्टावान बने, सीलवान बने, आदर्सवादी बने तो ये क्या है धंब नीती की विशेषता है तो चौते लेक में लिखा है कि दम नीती का उलेक किया है जिसमें कहा गया है पिरतेक व्यक्ति सीलवान आदर्सवान बने ठीक है अपने गुड़ों का सही से अनुसरन करें अपने गुड़ों का सही से अनुसरन करें बात समझ में आई कि नहीं आई तो ये बात कहां बोली गई है ये बात चौते लेक में बोली गई है ठीक है चलिए, अब पांचवे में क्या है? पांचवे ये कहता है, मैंने अपने सासन के तेरे वे बर्स में महा मात्रों के क्या की थी? न्युक्ति की थी किनकी न्युक्ति की थी तो मैंने दम्म महा मात्रों की संदेज देने जाते हैं लोगों को सिख्छा देते हैं तो इनकी न्युक्ति की तेरे वे बर्स में दम्म महा मात्रों की न्युक्ति की थी समझे में आ गई दम्म महामातर क्या होते हैं दम्म महामातर वो होते हैं जो की धरम के पिर्चार पिर्चार से रिलेटर होते हैं तो जल्ली से इसको उतारी है फिर इसको क्या करते हैं रफ करते हैं छटवे लेख में क्या बात बोली गई है छटवे लेग में ठीक है तो छटवे लेग में ये बात बोली गई है कि मुझे जनता से संबंद सूचना चाहिए रिपोर्टर यान कि इनको बोला गया है विसेश रिपोर्टर किसमें बोला गया है च्छटवे लेग में बोला गया जुनकों बोलते थे पिर्ति वेदकों को कहा गया है जुनकों क्या बोला जाता था बिसेस रिपोर्टर ठीक है, क्या बुलाया था था बिसेस रिपोर्टर, इसमें पिर्तिवेद को का गया है बिसेस रिपोर्टर का गया है की मुझे की मैं जहां भी रहूं मैं जहां भी रहूं मुझे जनता के बारे में जन्ता के बारे में सूचना मिलती रहे जन्ता के बारे में क्या मिलती रहे सूचना मिलती रहे ठीक है ये बाद किसने बोली थी ये छटवे लेक में ये बाद असोक के द्वारा बोली जाती है ठीक है चलिए अब साथवे के बारे में बात करते है साथवे लेख में बोला गया है जब सब जगे संपिर्दाओं के मनुझे निवास करें क्योंकि वे सयम और आत्म सुद्धी चाते हैं तो साथवे लेख में ये बात बोली गई है क्या बात बोली गई है सब जगे सब जगे पिर्तिक धर्म की मनुझे क्या करें निवास करें ताकी ताकी निवास करें इसको यहां लिखते हैं क्योंकि पिर्तिक धर्म क्या चाता है पिर्तिक धर्म क्या चाता है सिस्टा चार भाई चारा बंदता चाता है भाई चाला चाहता है इसके अनुसार कोई विव्यक्ति कहीं रहे को हिंदू कहीं रहे मुस्लिम थे नहीं हिंदू रहे जयन हो चाहिए कोई बहुत हो वो कहीं रहे तो पिरतेक धरम क्या चाहता है सिष्टा चाहता है बाईचारा चाहता है कोई भी धरम यह नहीं चाहता कि इनके बीच में लड़ाई जगडे हों ठीक है आठवे लेख में क्या लिखा हुआ है आठवे लेख में लिखा हुआ है दम की यात्राओं का उलेख दम की यात्राओं का उलेख पास समझ मैं तो आठवे लेख में दम की यात्राओं का उलेख दिया हुआ है क्या दिया हुआ है दमकी यात्रों का उलेक दिया हुआ है ठीक है ठीक है आप देखे नौबे मंदल में क्या लिखा हुआ है नौबे में नौबे में ये बताया गया है कि जो दास हैं जो नीचे जाती के लोग हैं जो जिस प्रकार की सेड़ी के लोग हैं उनके साथ सिष्टा चार पूर व्यवार किया जाए दासों के साथ सिष्टा चार सिष्टा चार पूर व्यवार कैसा व्यवार हो सिष्टा पूर चुर व्यवार हो चलिए मिटाएं फिर इसको जल्ली से पटाक से उतार लीजिए इसकिन सोड लेजिए फिर में इसको मेटाता हूं चलिए तो दसवे सिलालेक में क्या लिखा हुआ है दसवे सिलालेक में यस और कीर्थी की क्या की गई है दसवे सिलालेक में क्या हुआ है यस और कीर्थी की निंदा की गई है यस और कीर्थी की क्या की गई है निंदा की गई है बात समझने हैं आप लोगों को तो येस और कीर्थी की निंदा कहां की गई है दस बे सिलालेक में येस और कीर्थी की निंदा की गई है ठीक है इसके अलावा ग्यारवे इसके अलावा ग्यारवे में क्या किया गया है ग्यारवे सिलालेक में ये बात बोली गई है 11 सलालेग में ये बात बोली गई है कि धमदान सबसे सिरेष्ट दान है क्या बात बोली गई है? ये बात बोली गई है धमदान है वो क्या है? सबसे सिरेष्ट दान माना गया है 12 सलालेग क्या कहता है? तो बारवह सिलाले किा कहता है बारवह सिलाले कि इस बात का उले करता है कि जो धारमिक सहीसडिता है वो क्या है वो क्या है स्रेष्ट है ठीक है वो क्या है सर्वस्रेष्ट है दार्मिक सही शुड़ता सर्वस्रेष्ट है ठीक है बात समझ में आप लोग को तो बारवे में क्या है क्योंकि प्रतिक धरम है उसमें यही बात बोली गई है कि सही शुड़ता जो है वो क्या है सर्वस्रेष्ट है बाईचोरा बंदता किसी भी दर्म की प्रति कोई किसी के द्वरा अत्याचार नहीं होना चाहिए आप देखिए तेरेवे जो है वो सबसे बड़ा लेख है तेरेवा जो है तेरेवा क्या है सबसे बड़ा लेख है सबसे बड़ा लेख है और इसमें कलिंग युद्ध का उलेख है ठीक है तो कलिंग युद्ध का क्या दिया हुआ है उलेख दिया गया है किसमें दिया हुआ है टेरेवे में दिया हुआ है ठीक है चलिए आप देखिए लाश्ट देखिए लाश्ट में क्या है लाश्ट है चौदेवा और चौदेवे में क्या बताया है उप संगार सुरू विश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश् झाल